मान लीजिए कि हमें दिया हुआ हो 256, इसकी पावर में यहाँ पे लगा है four upon seven divided by two, इसका एक्सपोनेंट है यहाँ पे फिर से फोर अपॉन सेवन और इसका वैल्यू हमें कैलकुलेट करना है। तो आइए सीखते हैं कि ये कैसे किया जाए, लेकिन पहले तो मैं चाहूँगा कि आप इस वीडियो को पॉज कर दें और इसे एक बार खुद से ट्राई करें। चलिए अब हम इसे मिलके देखते हैं कि आखिर यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं। तो एक्सपोनेंट की प्रॉपर्टी के अनुसार अगर हमारे पास एक रैशनल base है, मान लीजिए कुछ ऐसा हमें सीन दिया हुआ है, ए की power m divided by b की पावर m, तो इसको हम लिख सकते हैं ए अपॉन बी की पावर m। अक्सर पिछले वीडियोस में हमने उल्टा किया था, हमें दिया गया था ए अपॉन बी होल की पावर m, तो हम इस m को न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर पे डिस्ट्रीब्यूट करके हम यहाँ पहुँचते थे। लेकिन उल्टा भी तो सही होगा कि अगर हमें ऐसा दिया होगा तो हम इसे सिंप्लीफाई करके इस फॉर्म में भी लिख सकते हैं। बस सेम काम हमें यहाँ पे भी करना है। यहाँ पे न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर का सेम पावर है फोर अपॉन सेवन, तो इसको हम एक साथ करके इसको लिख देते हैं equal to equal to two hundred and fifty six divided by two, इस पूरे का पावर फोर अपॉन सेवन। अब 256 एक इवन नंबर है तो 2 से डिविजिबल होगा, तो ऊपर नीचे अगर हम 2 से डिवाइड कर देंगे तो हमें मिल जाएगा टू वन ज़ा टू और न्यूमरेटर में आ जाएगा टू वन ज़ा टू और टू टू ज़ा फोर और टू एट ज़ा सिक्सटीन, यानी कि यहाँ पे हमें मिल जाएगा इक्वल टू one hundred and twenty eight की पावर फोर अपॉन सेवन के बराबर। अब आइए इसकी वैल्यू हम कैलकुलेट करते हैं। तो इसके लिए फोर अपॉन सेवन है तो हम इसको दो नंबर्स के मल्टीप्लिकेशन में तोड़ देते हैं, तो ये हमें दे देगा 128 इसकी पावर वन अपॉन सेवन और फिर इस पूरे का पावर हम ले लेंगे फोर, क्योंकि ये दोनों exponents को हम मल्टीप्लाई करेंगे तो वन अपॉन सेवन टाइम्स फोर हमें फोर अपॉन सेवन ही मिलेगा। लेकिन ऐसे करने से हम इसको अच्छी तरीके से ईजिली सिंप्लीफाई करेंगे। अब आपके मन में एक क्वेश्चन आ सकता है, आप बोलेंगे भाई पहले हमने वन बाई सेवन ही क्यों लिया, पहले हमने फोर क्यों नहीं लिया, यानी क्या कि हम इसको ऐसे भी तो लिख सकते थे 128 इसकी पावर फोर और फिर इस पूरे की पावर वन अपॉन सेवन। तो हाँ, आप बिल्कुल सही है, हम इसे ऐसे भी लिख सकते हैं, लेकिन आप ही बताइए 128 का सेवेंथ रूट कैलकुलेट करना या फिर 128 का फोर पावर लेना, दोनों में क्या आसान पड़ेगा हमें?
अगर हमें 128 की पावर 4 लेना है तो हमें 128 को चार बार खुद से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, जो कि हमें एक बहुत बड़ा नंबर देगा और फिर हमें कैलकुलेशन ज़्यादा करना पड़ेगा और फिर उसका हमें सेवेंथ रूट लेना पड़ेगा। वो करने के बजाय हम ऐसा करते हैं कि पहले 128 का सेवेंथ रूट लेते हैं। तो ये कैसा समझेंगे, इसको कैसे सोचेंगे? तो इसके लिए हम एक काम करते हैं 128 को प्राइम फैक्टराइज कर देते हैं। तो 128 एक इवन नंबर है तो 2 से तो जाएगा ही। तो टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, टू फोर ज़ा एट, फिर टू से डिवाइड करेंगे तो आ जाएगा थर्टी टू, फिर टू से डिवाइड करेंगे तो आ जाएगा सिक्सटीन, और फिर टू से डिवाइड करेंगे तो आ जाएगा एट, फिर टू से डिवाइड करेंगे तो फोर, फिर टू से डिवाइड करेंगे तो टू, और फिर फाइनली टू से डिवाइड करेंगे तो आ जाएगा वन, यानी कि one two three four five six seven, यानी कि टू को अगर हम खुद से सात बार मल्टीप्लाई करें तो हमें 128 मिल जाएगा। और इसी चीज़ की तो हमें यहाँ पे तलाश थी कि ऐसा कौन सा नंबर है जिससे हम खुद से सात बार मल्टीप्लाई करें तो हमें 128 मिल जाए। हम पहले इस अंदर वाले क्वांटिटी को सिंप्लीफाई करना चाह रहे हैं, फिर जो भी अंदर वैल्यू आएगी उसका हम पावर फोर कर देंगे, उसका हम फोर्थ पावर ले लेंगे। तो इसकी वैल्यू टू आ गई, तो इसकी वैल्यू आ गई टू, और इसके ऊपर इसके ऊपर अभी पावर लगी हुई है फोर। तो टू की पावर फोर यानी कि टू को हमें खुद से चार बार मल्टीप्लाई करना है, यानी कि two times two times two times two, तो इसकी वैल्यू आ जाएगी टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, एट टू ज़ा सिक्सटीन के बराबर, यानी कि इस दिए हुए एक्सप्रेशन की वैल्यू सिक्सटीन हो जाएगी।